जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं आँख में डालने वाला कौन कौन सा Drop होता है, आँख में क्या दिक्कत क्या परेशानी हो जाता है, तब कौन सा Drop डालना चाहिए, कौन सा Drop किस प्रकार आँख की समस्या में डाला जाता है, जब आँख लाल हो जाता है तब Doctor के द्वारा कौन सा Drop दिया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। हमारा पहला जो Eye drop है वो है हमारा सिप्लॉक्स। सिप्लॉक्स Eye drop, जैसे कि ये Drop आप आँख में और कान में दोनों जगह डाल सकते हैं, ये आई और Ear दोनों होता है। जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन इस दवा में साल्ट पाया जाता है। और जैसे कि सिप्लॉक्स Drop का उपयोग आँख में, जैसे कि आँख में लाल होने पर, जब किसी का आँख लाल हो जाता है, चाहे वो धूप में रहने की वजह से या फिर कोई कीड़ा मकोड़ा चला जाता है उसकी वजह से आँख लाल हो जाता है, तब Doctor के द्वारा सिप्लॉक्स Drop दिया जाता है आँख में डालने के लिए। और जैसे कि आँख में दर्द होना, कभी-कभी क्या होता है कि कीड़ा मकोड़ा की वजह से हमारे आँखों में लालीपन आ जाता है, उसकी वजह से आँख दर्द करने लगता है, या वैसे किसी कारणवश अगर आँख में दर्द सा रहता है या दर्द रहता है, तब Doctor के द्वारा सिप्लॉक्स Eye drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि सिप्लॉक्स Eye drop का उपयोग आँख में खुजली होने की समस्या, जैसे कि आँख में ऐसा लगता है कि उसे मलते रहते हैं, खुजली जैसा महसूस होता है आँख के अंदर, तब उस समस्या में Doctor के द्वारा सिप्लॉक्स Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। ये Drop दिन में दो बार डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। ये Drop सिप्ला कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा सिप्लॉक्स नाम से। सिप्लॉक्स इस Drop का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। जैसे कि अगला जो हमारा Drop है मोक्सीसिप, जान लेते हैं मोक्सीसिप Eye drop का उपयोग कहाँ किस प्रकार की समस्या में किया जाता है। जैसे कि जो इसमें साल्ट पाया जाता है, मोक्सीफ्लॉक्सासिन साल्ट पाया जाता है इस दवा में। जैसे कि अब बात करते हैं इस Drop का उपयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है। जैसे कि जब किसी का आँख लाल हो जाता है, किसी भी कारण से अगर किसी का आँख लाल हो जाता है, जैसे इस समय आई फ्लो चला है तो उसमें आपने देखा होगा कि हर किसी का आँखें लाल सा रहती हैं, तब उस समस्या में Doctor के द्वारा जो आँखें लाल रहती हैं उसमें डालने के लिए ये Drop दिया जाता है। और जैसे कि आँखों के अंदर दर्द होना, यानी आँख में जब दर्द की समस्या रहता है, जैसे कि आप गाड़ी चला रहे हैं या वैसे किसी कारणवश आपके आँखों में काफ़ी ज़्यादा दर्द रहता है या दर्द हो जाता है, तब Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि इस Eye drop का उपयोग आँख में खुजली होना, आज जैसे कि अगर किसी के आँख में खुजली जैसा महसूस होता है या फिर आँख में खुजली सा होता है किसी कीड़े मकोड़े के चले जाने से आँख में, या फिर आप गाड़ी चला रहे हैं उसकी वजह से अगर आपके आँखों के अंदर काफ़ी ज़्यादा खुजली होता है, तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं अगर आँख में खुजली की समस्या होती है तब Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। ये काफ़ी अच्छा Drop होता है मोक्सीसिप Drop. जान लेते हैं मोक्सीसिप Drop में जो साल्ट पाया जाता है, मोक्सीसिलिन इस दवा का कंपोजिशन होता है। जैसे ये भी जो Eye drop है ये भी सिप्ला कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये भी Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। ये भी Drop दिन में दो बार डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। जैसे कि अगला जो हमारा Eye drop है Toba DM. Toba DM eye drop, ये Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। जैसे कि इस Drop में जो साल्ट पाया जाता है, टोब्रामाइसिन और डेक्सामेथासोन इस Drop का कंपोजिशन होता है। जैसे कि ये Drop आँख में डालने के लिए Doctor के द्वारा दिया जाता है। चलिए जान लेते हैं टोबा डीएम Drop आँख में क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो जाती है तब Doctor देते हैं। जैसे कि इस Drop का उपयोग आँख लाल हो जाने पर, जब किसी का आँख लाल हो जाता है किसी भी कारण से, अगर किसी का आँख लाल हो जाता है तब Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि अगर किसी के आँख में दर्द रहता है किसी भी कारण से, अगर किसी के आँख में दर्द रहता है तब उस समस्या में भी Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि जब किसी के आँख में खुजली होता है किसी भी कारण से, अगर उसके आँख में खुजली की समस्या रहती है तब Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। और ये Drop सभी प्रकार के बैक्टीरिया संक्रमण की समस्या में भी दिया जाता है। अगर आँख में किसी भी प्रकार का बैक्टीरिया संक्रमण हो जाता है, उसकी वजह से आँख में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, तब भी Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। ये Drop काफ़ी अच्छा Drop होता है। टोबा डीएम Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। टोबा डीएम Eye drop इस दवा का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। यह आपको किसी भी Medical store पर इस नाम से मिल जाएगा। ये भी Drop दिन में दो बार डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। जैसे कि अगला जो हमारा Drop है जेक्सोन डी, जान लेते हैं जेक्सोन डी जो Eye drop है इसमें साल्ट क्या क्या पाया जाता है। जो इसमें साल्ट पाया जाता है सिप्रोफ्लॉक्सासिन और डेक्सामेथासोन पाया जाता है। ये Drop आप आँख में और कान में दोनों जगह डाल सकते हैं। हम बात यहाँ Eye drop की कर रहे हैं, तो चलिए अब हम आपको बता देते हैं जेक्सोन डी Eye drop किस प्रकार की समस्या में आप आँख में डाल सकते हैं। जैसे कि जब किसी का आँख लाल हो जाता है, यानी अगर किसी भी कारणवश से धूप में रहने की वजह से या फिर कीड़ा मकोड़ा के चले जाने की वजह से आँख में, या फिर किसी कारणवश धूल वूल आँख में चला जाता है, उसकी वजह से अगर आपकी आँखें लाल हो जाती हैं तब आप ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं। और जैसे कि अगर आँख में किसी भी प्रकार से अगर आपके आँखों में दर्द रहता है या फिर दर्द हो रहा है किसी भी कारण से, तब भी आप ये Eye drop अपने आँख में डाल सकते हैं। और जैसे कि अगर आपके आँख में खुजली हो रहा है किसी भी कारण से, अगर आपके आँख में खुजली सा हो रहा है, आप मल रहे हैं हमेशा, तब उस समस्या में भी आप इस Drop को अपने आँख में डाल सकते हैं। और ये Drop सभी प्रकार के बैक्टीरिया संक्रमण की समस्या में भी आप अपने आँख में ये Drop डाल सकते हैं। अगर आपके आँख में किसी भी प्रकार का बैक्टीरिया संक्रमण हो गया है, उसकी वजह से अगर आपके आँखों में, तब भी आप ये Drop अपने आँखों में डाल सकते हैं। ये Drop दिन में दो बार आँख में डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। ये Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। जैसे कि अगला जो हमारा Eye drop है रिफ्रेश टीयर Eye drop, जान लेते हैं रिफ्रेश टीयर Eye drop में क्या साल्ट पाया जाता है। जो इसमें साल्ट पाया जाता है कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज इस Drop का साल्ट होता है। जैसे कि ये Drop आपको रिफ्रेश टीयर किस नाम से किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। जैसे कि अब हम आपको बताने जा रहे हैं, इस Drop का उपयोग आप कहाँ किस प्रकार की आँख में समस्या हो जाती है, तब आप ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं, या फिर Doctor आँख में क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब ये Drop देते हैं आँख में डालने के लिए। जैसे कि आँख में पानी आना, जैसे कि अगर किसी कारणवश आप गाड़ी चला रहे हैं या फिर आपकी आँख में कीड़ा मकोड़ा चल गया है या वैसे किसी कारणवश अगर आपके आँख से पानी आ रहा है, तब उस समस्या में आप ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं। और जैसे कि आँख लाल होने पर आप, आपका जो आँख है अगर किसी कारणवश से कीड़ा मकोड़ा चला गया या वैसे किसी कारणवश आपके आँखों में लालीपना आ गया है, आँखें लाल हो गई हैं, तब उस समस्या में भी आप ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं। और जैसे कि आँखों में नमी होना, जैसे कि अगर आँखों में नमी होना, बार बार आँख में आंसू आ जाना, तो इस समस्या में भी ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं। और जैसे कि आँखों में जलन की समस्या रहना, किसी भी कारण से अगर आँख में जलन की समस्या रहती है, कीड़ा मकोड़ा चले जाने की वजह से या फिर धूल कंकड़ के चले जाने से की वजह से आँखें में हमेशा जलन सी रहती है या फिर लाली सा रहता है, तब भी आप ये Drop अपने आँख में डाल सकते हैं। ये Drop दिन में दो बार आँख में डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। रिफ्रेश टीयर Drop आपको किसी भी Medical store पर रिफ्रेश टीयर नाम से किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। रिफ्रेश टीयर इस Drop का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। जैसे कि अगला जो हमारा Drop है ओलोपेट, ओलोपेट Eye Drop के बारे में जान लेते हैं। इस Drop का उपयोग कहाँ किस प्रकार की समस्या में, आँख में क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो जाती है, तब Doctor के द्वारा ओलोपेट Eye Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। जैसे कि जो इसमें साल्ट पाया जाता है, ओलोपेटाडीन इस दवा का साल्ट होता है, यानी इस दवा का कंपोजिशन होता है। चलिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं ओलोपेट ओडी Eye Drop आँख में क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो जाने पर डाल सकते हैं। जैसे कि आँखों में एलर्जी, यानी आँख में किसी भी प्रकार से अगर एलर्जी हो जाता है तब Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। या फिर अगर आँख में किसी भी कारणवश से अगर आँखों में जलन होता है, जैसे कि कीड़ा मकोड़ा के चले जाने से या किसी भी कारण से अगर आपके आँख में जलन की समस्या रहती है, तब Doctor ये Eye drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। या फिर अगर किसी के आँख में बहुत ज़्यादा लाली पड़ जाता है, ये हम एक प्रकार से कह सकते हैं जब किसी का आँख लाल हो जाता है तब उस समस्या में भी Doctor के द्वारा ये Drop आँख में डालने के लिए दिया जाता है। जैसे कि ओलोपेट ओडी Eye Drop आपको किसी भी Medical store पर आसानी से मिल जाएगा। ओलोपेट ओडी इस Eye drop का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। जैसे कि ये Drop आपको दिन में दो बार आँख में डालने के लिए Doctor के द्वारा बताया जाता है। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी Doctor या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा, कोई भी Drop आप अपनी मर्जी से आँख में ना डालें।